नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Mahila Samman Savings Certificate के बारे में। ये स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने 31 मार्च 2023 से शुरू की थी। इसके अंतर्गत कोई भी महिला 2 लाख रुपए तक डिपॉजिट कर सकती है। ये डिपॉजिट सभी 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स में यानी कि सरकारी बैंकों में किया जा सकता है। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस में, में किया जा सकता है और चार पब्लिक जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में भी किया जा सकता है, वो की हैं जो कि हैं H D F C, I C I C I, Axis bank और I D B I bank. ये चार प्राइवेट सेक्टर बैंक है जिनमें ये डिपॉजिट किया जा सकता है। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो है 7.5%, पीरियड होगा 2 साल का। ये स्कीम 31 मार्च 2025 तक फिलहाल लागू है, यानी 31 मार्च 2025 तक कोई भी वुमेन डिपॉजिटर इसके अंदर पैसे डिपॉजिट कर सकती है। अकाउंट सिंगल नाम पर ही ओपन होगा, यानी कि कोई एक वुमेन डिपॉजिटर ही इसमें अमाउंट डिपॉजिट कर सकती है, जॉइंट अकाउंट इसमें ओपन नहीं होगा। इसके अलावा कोई माइनर अगर बच्ची है तो उसके नाम पर भी डिपॉजिट हो सकता है, जो कि गार्जियन उसको ओपन करेगा और ऑपरेट करेगा। अब और खास बातें इसकी देख लेते हैं। जरूरी नहीं है कि पूरे 2 लाख रुपए एक साथ जमा किए जाएं, इसमें मिनिमम एक ह-, एक हजार रुपए भी डिपॉजिट किया जा सकता है। लेकिन ध्यान ये रखना है कि अगर हमें इस, इसके बाद और पैसे इसमें डिपॉजिट करने हैं तो कम से कम 3 महीने का गैप इसके अंदर चाहिए। लेकिन टोटल डिपॉजिट जो होगा वो कैसे भी 2 लाख रुपए से ऊपर नहीं होना चाहिए इसके अंदर। क्वार्टरली कंपाउंडिंग होगी इसमें, यानी ब्याज जो होगा वो क्वार्टरली कंपाउंडिंग होगा, चक्रवृद्धि ब्याज होगा जो कि तिमाही अकाउंट के अंदर जमा होगा। इसका मतलब ये हो जाता है कि अगर कोई वुमेन डिपॉजिटर इसके अंदर पूरे 2 लाख रुपए जमा करती है और पूरे 2 साल तक ये डिपॉजिट चलता है तो जो मैच्योरिटी अमाउंट है 2 साल के बाद वो बन जाता है दो लाख बत्तीस हजार चवालीस रुपए, यानी कि ये जो बत्तीस हजार चवालीस रुपए है ये ब्याज बनता है 2 साल का। इसी तरह से अगर कोई महिला इसके अंदर 1 लाख रुपए जमा करती है तो जो मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 2 साल के बाद वो बनेगा एक लाख सोलह हजार बाईस रुपए, यानी कि सोलह हजार बाईस रुपए का ब्याज उसको 2 साल के बाद मिल जाएगा। बात करते हैं प्रीमेच्योर क्लोजर की कि प्रीमेच्योर क्लोजर इसमें हो सकता है या नहीं। तो इसमें दो तरीके हैं प्रीमेच्योर अमाउंट को विड्रॉ करने का। एक तरीका है पार्शियल विड्रॉल का। तो पार्शियल विड्रॉल जो होता है वो डिपॉजिट को चलते हुए जब 1 साल हो चुका होगा तब पार्शियल विड्रॉल किया जा सकता है और वो अमाउंट होगा 40% ऑफ डिपॉजिट अमाउंट, यानी कि अगर किसी महिला ने इसके अंदर 1 लाख रुपए जमा किए हैं और इसको चलते हुए 1 साल हो चुका है तो 1 साल के बाद इस अमाउंट का 40% यानी कि चालीस हजार रुपए विड्रॉ इसमें किए जा सकते हैं और बाकी का अमाउंट एज इट इज चलता रहेगा। अब अगर इसको प्रीमेच्योर क्लोज करना है, यानी कि पूरा का पूरा पैसा प्रीमेच्योरली निकालना है, तो उसके लिए क्या शर्तें हैं वो देख लेते हैं।
इसके अंदर दो तरीके हैं प्रीमेच्योर क्लोजर के। पहला तो है कंपैशनेट ग्राउंड के ऊपर। कंपैशनेट ग्राउंड का मतलब ये हो जाता है कि अगर अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है या गार्डियन की डेथ हो जाती है या कोई सीरियस डिजीज हो जाती है अकाउंट होल्डर को, जिसकी वजह से इस अकाउंट को कंटिन्यू करना मुश्किल है, तो ये पैसा विड्रॉ किया जा सकता है, पूरा का पूरा पैसा प्रीमेच्योरली क्लोज किया जा सकता है। और उस सूरत में जितने भी दिन ये डिपॉजिट चलेगा, मान लीजिए कि डिपॉजिट एक साल चलता है तो जो 7.5 परसेंट है उस रेट ऑफ इंटरेस्ट से पूरा ब्याज मिल जाएगा। अब दूसरा है कि अगर किसी और कारण से इस डिपॉजिट को प्रीमेच्योरली क्लोज करना है तो फिर उस केस में भी डिपॉजिट बंद किया जा सकता है, लेकिन उस सूरत में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो साढ़े सात से घट के साढ़े पाँच परसेंट रह जाएगा, यानी कि दो परसेंट कम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके फॉर्म्स की। तो इसके अंदर चार फॉर्म्स हैं total, form number one, two, three and four. Form number one जो है ये अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म है। ये अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म आपको जैसा मैंने बताया पोस्ट ऑफिस में, सभी बारह पब्लिक सेक्टर बैंक्स में और चार जिस प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की बात की हमने की थी, यहाँ से आपको फॉर्म मिल जाएगा या आप ऑनलाइन भी इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और इस फॉर्म को भरकर आपने पोस्ट ऑफिस या जिस भी बैंक में आप ये डिपॉजिट करना चाहें वहाँ डिपॉजिट कर सकते हैं और ये डिपॉजिट को शुरू कर सकते हैं। फॉर्म नंबर टू जो होता है वो पूरे दो साल जब हो चुके हैं तब इसको क्लोज करने के लिए होता है। तो फॉर्म नंबर वन हो गया ओपनिंग के लिए, फॉर्म नंबर वन हो गया डिपॉजिट को क्लोज करने के लिए आफ्टर टू इयर्स। फिर फॉर्म नंबर थ्री जो होता है वो है फोर्टी परसेंट विड्रॉल के लिए एक साल के बाद। जैसा मैंने बताया इसमें पार्शियल विड्रॉल का भी प्रोविजन है और फोर्टी परसेंट विड्रॉल अगर एक साल के बाद करना है तो फॉर्म नंबर थ्री भर के देना है। फॉर्म नंबर फोर जो है वो है प्री मेच्योर क्लोजर के लिए। जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे अकाउंट ओपनिंग के लिए वो वही है, फॉर्म नंबर वन भर के देना होगा। इसके अलावा देने होंगे केवाईसी डॉक्यूमेंट्स यानी कि पैन कार्ड की कॉपी होगी, फोटोग्राफ उस फॉर्म के ऊपर लगानी होगी और साथ ही साथ केवाईसी डॉक्यूमेंट्स यानी कि एक एड्रेस का प्रूफ देना होगा। देख लेते हैं फॉर्म किस तरह का है। यह है गवर्नमेंट का गजट नोटिफिकेशन जो कि इकतीस मार्च 2023 को आया था। ये इकतीस मार्च 2023 का गजट नोटिफिकेशन है और इसमें इस डिपॉजिट की डिटेल सारी दी हुई है जिसकी हमने अभी भी बात की। इसी में नीचे ये फॉर्म दिया गया है। ये है form number one account opening के लिए, इसमें कि यहाँ पे फोटोग्राफ पेस्ट होगी अकाउंट होल्डर की। इसके अलावा यहाँ भर के देना होगा जिस भी बैंक या पोस्ट ऑफिस में हम ये डिपॉजिट करना चाहते हैं उसका यहाँ नाम लिखा जाएगा। यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम भरना होगा और अगर कोई गार्डियन उसको ओपन कर रहा है तो यहाँ पे गार्डियन का नाम आ जाएगा। यहाँ पर आएगा अमाउंट, जितने अमाउंट का भी डिपॉजिट करना है। यहाँ पर आएगा अंकों में और यहाँ पर आएगा शब्दों में। अगर चेक या ड्राफ्ट से डिपॉजिट किया जा रहा है अमाउंट तो यहाँ पर चेक या ड्राफ्ट का नंबर लिखना होगा और लिखना होगा साथ में उसकी डेट। और अगर कैश में डिपॉजिट हो रहा है तो हमें कैश के ऊपर यहाँ टिक करना होगा।
यहाँ पर लिखना है डिपॉजिटर का फर्स्ट नाम, जिसके नाम से अकाउंट ओपन हो रहा है उसका नाम यहाँ लिखना होगा। अगर किसी माइनर के नाम पर यह डिपॉजिट किया जा रहा है तो यहाँ पर गार्डियन का नाम आ जाएगा, साथ में आएगी date of birth account holder की, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखी जाएगी वर्ड्स में, यहाँ पर आएगा अकाउंट होल्डर का आधार नंबर, यहाँ पर आएगा अकाउंट होल्डर का पैन नंबर, इसके बाद यहाँ भरना होगा एड्रेस अकाउंट होल्डर का, ये होगा प्रेजेंट एड्रेस और इसके नीचे लिखना होगा परमानेंट एड्रेस। इसके बाद है कॉन्टैक्ट डिटेल यानी कि telephone number, mobile number, email ID जो भी अवेलेबल हो। टाइप ऑफ अकाउंट, जैसा हमने बताया कि ये सिंगल अकाउंट ही है, जॉइंट अकाउंट में ओपन नहीं होता है, और या फिर ये माइनर के नाम पर ओपन हो सकता है जिसको कि गार्डियन चलाएगा। तो यहाँ पर जो भी टाइप ऑफ अकाउंट है उसको ऊपर टिक करके देना होगा। अगर माइनर के नाम पर ये अकाउंट ओपन हो रहा है तो यहाँ पर माइनर की डेट ऑफ बर्थ भरनी होगी। अब इसके नीचे यहाँ पर लिखना है अगर ये माइनर के नाम पर अकाउंट ओपन हो रहा है तो उसका बर्थ का सर्टिफिकेट की डिटेल यहाँ देनी होगी, सर्टिफिकेट का नंबर, उसका डेट ऑफ इशू और इशूइंग अथॉरिटी यानी कि किसने वो बर्थ सर्टिफिकेट इशू किया है। और यहाँ पर आ जाएगा गार्डियन का नाम। जो भी केवाईसी डॉक्यूमेंट्स लगाए जा रहे हैं यानी कि आइडेंटिफिकेशन के लिए जो भी डॉक्यूमेंट लगाया गया है और एड्रेस प्रूफ के लिए जो भी डॉक्यूमेंट लगाया गया है उसकी यहाँ पर डिटेल लिखनी होगी, यानी कि उसका नंबर लिखना होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आधार कार्ड दिया जा रहा है आइडेंटिफिकेशन एड्रेस के लिए तो यहाँ पर आधार नंबर दोनों जगह डाला जा सकता है। अगर आइडेंटिफिकेशन के लिए आधार नंबर दिया जा रहा है एड्रेस के लिए पासपोर्ट, तो उनका नंबर यहाँ डालना होगा। ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं आइडेंटिफिकेशन और एड्रेस प्रूफ के लिए। यह है passport, driving licence, voter ID card, NREGA का जॉब कार्ड या letter issued by national population register containing details of name and address. चलते हैं आगे, यहाँ पर आएगा सिग्नेचर जिसके नाम से अकाउंट ओपन हो रहा है। अगर वो मेजर है तो फिर उसका खुद का सिग्नेचर आएगा और अगर वो गार्डियन उसको ऑपरेट करेगा तो यहाँ गार्डियन का सिग्नेचर आएगा। इसके नीचे डिटेल देनी होगी अगर ये सब्सिक्वेंट डिपॉजिट है यानी कि पहले भी डिपॉजिट किया जा चुका है इसके अंदर कुछ पैसा और ये दोबारा फिर से डिपॉजिट किया जा रहा है, तो जो भी पिछले डिपॉजिट्स किए गए हैं उसकी डिटेल यहाँ पर भरनी होगी, यानी कि वो डिपॉजिट कब किया गया उसकी डेट यहाँ भरनी होगी, अमाउंट कितना डिपॉजिट किया गया, उसका कस्टमर आइडेंटिफिकेशन नंबर क्या था, अकाउंट नंबर क्या था और किस बैंक या किस पोस्ट ऑफिस में वो अमाउंट डिपॉजिट किया गया है, तो उसकी डिटेल्स यहाँ भरनी होगी। और इसके नीचे फिर से यहाँ अकाउंट होल्डर या गार्डियन का साइन होगा। इसके नीचे है नॉमिनेशन, मतलब अकाउंट होल्डर यहाँ पर अपना नाम भरेगा और इसके नीचे यहाँ नॉमिनी की डिटेल आ जाएगी, नॉमिनी का नाम, नॉमिनी का एड्रेस, नॉमिनी का आधार नंबर अगर हो तो, डेट ऑफ बर्थ आएगी नॉमिनी की अगर नॉमिनी माइनर है तब, और कितना शेयर उसको देना चाहता है यानी कि hundred percent, fifty percent, twenty five percent जो भी है, और उसका नेचर ऑफ एंटाइटलमेंट क्या होगा यानी कि नॉमिनी के पास जो पैसा जाएगा वो एज ट्रस्टी जाएगा या, या एज ओनर जाएगा, वो यहाँ नेचर लिखना है। अगर नॉमिनी माइनर है तो यहाँ पर उसके गार्जियन को अपॉइंट करना होगा और उसकी डिटेल यहाँ भरनी होगी। इसके बाद आएगा यहाँ पर विटनेस, और यहाँ पर आएगा अकाउंट होल्डर या गार्डियन का सिग्नेचर या थंब इंप्रेशन। यहाँ पर भरनी होगी प्लेस और डेट, यानी जहाँ पर ये फॉर्म भरकर दिया जा रहा है और जिस डेट को दिया जा रहा है वो यहाँ पर भरी जाएगी। इसके नीचे जो कॉलम है वो उस पोस्ट ऑफिस या बैंक के लिए है जहाँ पर ये डिपॉजिट ओपन किया जा रहा है। बा-, बात की थी हमने फॉर्म नंबर टू की। फॉर्म नंबर टू भरकर देना होता है जब हमें अकाउंट को क्लोज करना होता है पूरे दो साल जब डिपॉजिट चल लिया है तो। फॉर्म नंबर थ्री है इसके नीचे जो कि है पार्शियल विड्रॉल के लिए, यानी कि फोर्टी परसेंट पार्शियल विड्रॉल किया जा सकता है एक साल के बाद, तो ये फॉर्म भर कर देना है। और लास्ट है फॉर्म नंबर चार जो कि है प्रीमेच्योर क्लोजर के लिए। तो ये हमने बात की Mahila Samman Savings Certificate के बारे में। स्कीम अच्छी है क्योंकि साढ़े सात परसेंट ब्याज मिल रहा है। आमतौर पे आज के टाइम पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो एफडी के ऊपर है वो अराउंड सेवन परसेंट के आसपास है मैक्सिमम सभी बैंक्स के अंदर। तो इसमें दो लाख रुपए जमा करके जो भी महिला डिपॉजिटर है वो इसका फायदा, स्कीम का फायदा उठा सकती है। Thanks for watching, bye bye and take care.